आपका नियूस तक अब एक करोड के पार आपका अभार यूही बना रहे अपना प्यार अत्याक्ष्त महोदे आपने मुझे बोलने कैजाज़त दिया मैं आपकी अभारी हूँ भरतिया राष्टिया कांगरिस के तराफ मैं नारीशक्ती बंदन अदिनियम दो हजाद तेज के समार्तन में कड़ी हूई हूई दूए से बड़ी हूई रसोई से लेकर रोश्णी से जगमगाती हूई स्टेडियम तक भारत की स्ट्री का साफर बहुत लंबा लेकिन लेकिन आखिर खार उसने मन्जिल को चूलिया है उसने जानूं दिया उसने परिवार चलाया उसने पुरुशों के बीच तेज दोर लगाई और असीम धीरच के साथ अक्सर कुद को हारते हुए लेकिन आकरी बाजी में जीतते हुए देखा भारत की स्ट्री के वृड़े में महसागर जैसा धीरच है उसने कुद के साथ कुई बहिमानी की शिकायत नहीं की और सिर्फ अपने फैदे के बारे में कभी नहीं सोचा उसने नदियों की तरह सब की बहाय के लिए काम किया है और मुश्किल वक्त में हिमाले की तरह अदिख रही श्ट्री के धैर्य का अंदाज लगाना नमुम्किन है वह आराम को नहीं पैचानती और तक जाना भी नहीं जानती हमारे महांदेश की माह है श्ट्री लेकिन श्ट्री ने हमें सिर्फ जनम ही नहीं दिया है अपने अपने आसों खुनपसी ने सीच कर हमें अपने बारे में सोचने लाइक उद्दिमान और शक्तिशाली भी बनाया है अद्यक्ष महादे श्ट्री का महेनत श्ट्री का गरीमा और श्ट्री के त्याग की पहचान करके ही हम लोग मनुश्यता की परिक्ष में पास हो सकते हैं अजादी के लराई और नए भारत के निर्मान के हर मोर्चे पर श्ट्री पुरुष के साथ कंदे से कंदा मिला कर लड़ी है वह उम्मीदों, अकंचाव, तकलीफों और गार के हस्ती के बोज के नीचे नहीं दबी सरोजनी नाइडू, सुचेता क्रिपलानी, अरुना असाफली, विजय लक्ष्मी पंडित, राजकुमार अमरिट कौर और उनके साथ तमाम लाको लाको महिलाई से लेकर आज की तारिक तक श्ट्री ने कतीन समय में हर बार महात्मा गांदी, पंडिचवाला नेहू, सरदार पतेर, बाबा सहाब बन बेद कर और मुलाना आजाद के सपनों को जमीन पर उतार कर दिखाया है इंडिरा गांदी जी, इंडिरा गांदी जी का व्यक्तित्व इस सिल्सिले में एक बहुती रोशन और जिन्दा मिसाल हो अध्याक्ष्मा होगे, खुद मेरी जिन्दगी का ये बहुत मार्मिक शान है पहली दफा, स्तान्य निकायों में, स्त्री की भगिदारी तैक करनेक वाला संविधान संशोडन मेरे जीवन साती राजीव गांदी जी ही लाए थे, नोने लाए थे जो राज्यस सबा में साथ वोतों से गिर गिया था बाद में प्रदान मंत्री पीवी नरसी मराओ जी के नित्रित्व में कांगरे सरकार ने ही उसे पारिट कराया आज उसी का नतीज़ा है कि देशवार के स्थान्य निकाईयों के जरिये हमारे पास पंद्रा लाग चुनी हुई महीला नेता है राजीव गांदी जी का सपना अभी तक आदा ही पूरा हुआ है इस बिल के पारिट होने के साथ ही वो पूरा होगा कांग्रेस पार्टी इस बिल का समार्तन करती है हमें इस बिल के पास होने से कुशी है मागर इसके साथ साथ एक चिंता भी है मैं एक सबाल पोचना चाहती हूँ पीछले तेड़ा वर्षों से भरतियस त्रियों अस्त्रियां अपनी रजनीटिक जिम्मेदारी का इंतजार कर रही है और अब उन्हें कुछ वर्ष और इंतजार करने के लिए कहां जा रहा है कितने वर्ष दो वर्ष चार वर्ष छे वर्ष आठ वर्ष क्या भारत की स्त्रियों भारत की स्त्रियों के साथ परताव उचीट है वर्ष और राष्टियों कांग्रिस की मांग है कि ये बिल फोरान अमन में लाए जाए लेकर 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 इसके साथ ही कास्ट सेंसर्स कराकर चाध बिसई की महिलाओ के अरक्षन की व्यावस्ता की विए सारकार को इसे साकार करने के लिए भी जो कदम उठाने की जरूरत है वो उठाने ही चाहिए अध्याक्ष महोदे श्ट्रियों के योगदान की स्विकार करने और उसके प्रती अभार व्यक्त करना का यह सबसे उचेच समय इस बिल को लागू करने में और देरी करना भारत की स्ट्रियों के साथ घूर नाइंसाफी है बर्तिया राश्टिया कांग्रिस की तराफ से मैं आपके द्वारा सरकार से मांग करती हूँ कि नारिशक्ती बंदन अधिनियान दो हजार तेश को उसके रास्टे की सारी रुखावतों को दूर करते हुए जल्दी से जल्दी लागू किया जाए ऐसा ऐसा करना ऐसा करना ना सिर्फ जरूरी है बागी संबाद भी है हन्यवाद झाल झाल